Hello everyone, welcome to new video. आज के इस वीडियो हम लोग गुणनखंड निकालना सीखेंगे। तो देखिए गुणनखंड के जो अभी नॉर्मल प्रश्न है वो मैंने आपको सिखा दिया हूँ, इस टाइप के प्रश्न। आज जो आपको गुणनखंड के प्रश्न सिखाऊंगा वो इस टाइप के रहेंगे, जैसे p का power two plus three p plus nine by four, यानी बटे के रूप में रहेगा, भिन्न के रूप में रहेगा। तो ऐसे प्रश्न अगर गुणनखंड के आपके सामने आएंगे तो आप कैसे सॉल्व करोगे, इन सारी चीज़ों को सीखिए। एक रफ कॉपी नोट कर लीजिए सारे प्रश्नों को। जब मैं ये सारे प्रश्न आपको बता दूंगा तो आप इन सारे प्रश्नों को रफ कॉपी पर लिखिएगा और खुद से लगाइएगा। जो मेरा आंसर आया रहेगा आपका भी आंसर आ जाएगा। तो समझ लीजिएगा आप सीख गए हो, थोड़ा आपको अच्छा लगेगा, आप खुश हो गए। यहाँ पर देखो पहला प्रश्न है p का power two plus three p plus nine by four है। जब भी ऐसा प्रश्न आएगा तो आप क्या करोगे, p का पावर टू है तो p का पावर टू लिखो। अब ये जो नाइन बाई फोर है इसका आपको आधा करना है। तो यहाँ पर देखो नौ का यहाँ पर आधा करोगे तो आधा बोलने का मतलब नौ में आप क्या करना, तीन से भाग देना, तीन त्रिक्का ना हो जाएगा, और चार में आप दो से भाग देना, दो दूना चार हो जाएगा, तीन बटे दो। बातें समझ में आ रही हैं कि नहीं? अभी इस चीज तथ्य को और अच्छे से बताया जाएगा। यहाँ पर देखो तीन बटे दो आ चुका है। अब आपको क्या करना है, इस तीन बटे दो को इस प्रकार से लिखना है कि जोड़ने पे तीन थ्री पी आ जाए। अब आराम से आ जाएगा। अब यहाँ पर जो थ्री पी लिखा हुआ है इसे हम लोग इस तरह से थ्री पी बाई टू लिख सकते हैं, प्लस यहाँ पर इसे क्या लिखेंगे, थ्री पी बाई क्या टू लिख देंगे। अब थ्री पी और थ्री पी जोड़ोगे कितना आ जाएगा, सिक्स पी आ जाएगा, और आपका हर बराबर है तो दो लिख लोगे, दो से छः में भाग दोगे, दो तिहाई छः, तो आपका थ्री पी आ चुका कि नहीं। इस तरह से आपको ये सारी चीज़ें करनी है। तो यहाँ पर थ्री पी की जगह पर अब आप क्या लिखोगे, ये जो थ्री पी बाई टू है, three p by two plus three p क्या, थ्री पी बाई टू। अभी दो तीन सवाल और लगाएंगे आपको समझ में आ जाएगा। अब यहाँ पर प्लस नाइन बाई कितना है, चार है, तो इसे नौ बटे आप चार लिखो। अब आपको करना क्या है, इसमें कॉमन खोजना है, इसमें कॉमन खोजना है। कॉमन क्या चीज़ होता है, जो दोनों में पाया जाए वही कॉमन होता है। पी इसमें दो बार है, इसमें एक बार है, तो एक पी कॉमन ले लेंगे। तो पी से एक पी कट जाएगा, एक पी बचेगा। यहाँ पर प्लस का चिन्ह बनाओ, पी से पी कट जाएगा, तीन बटे कितना बचेगा, दो बचेगा, ब्रैकेट बंद। अब three p by two plus nine by four में आपका आपको कॉमन खोजना है। इसमें देखिए कॉमन क्या है, इसमें आपको तीन बटे दो कॉमन मिलेगा। क्यों? क्योंकि तीन बटे जो दो जो है वो तीन बटे दो को भी काट देगा, और तीन से नौ को काट दोगे और दो से चार को भी काट दोगे। तो यहाँ पर प्लस का चिन्ह लाकर तीन बटे दो हम इस तरह से कॉमन ले लेंगे। तो तीन बटे दो से तीन बटे दो कट जाएगा, यहाँ पर बचेगा पी, और तीन से नौ को काटोगे प्लस तीन त्रिक का नौ हो जाएगा, दो से चार काटोगे दो दूना चार हो जाएगा। बातें समझ में आई? ये लगाने का बहुत ही अच्छा तरीका है, एक बार आप दिमाग में बैठ जाएगा तो गलती नहीं हुआ, लेकिन बार बार आप उन सवालों को बीच बीच में लगाते रहिए। कोई भी सवाल हो भूल जाएगा अगर आप प्रैक्टिस नहीं करते हो, math डेली नहीं लगा रहे हो, रिवीजन नहीं कर रहे हो पिछले सवाल प्रश्नों का, तो नहीं लगा पाओगे। यहाँ पर देखो p plus three by two इसमें भी है, p plus three by two इसमें भी है, यानी आपका कैलकुलेशन सही है। तो हम क्या करेंगे, p plus three by two यहाँ पर लिख लेंगे, यानी कॉमन ले लेंगे तो ये पूरी तरह से कट जाएगा। इस ब्रैकेट में बचेगा p, P plus three by two यहाँ पर कॉमन लियो तो ये भी p plus three by two cut जाएगा, प्लस क्या बचेगा, थ्री बाई टू बचेगा। अब जरा ध्यान दो, p plus three by two इसमें भी है, p plus three by two इसमें भी है, सेम चीज वही है। तो जब इस तरह से सेम चीज लिखा हो कहीं पर तो आप इस तरह से p plus three by two लिखना। देखो p plus three by two ये भी है, p plus three by two ये भी है, तो ये दो बार प्लस लिख दिए क्या, ये p plus three by two. अब आप इस तरह से ब्रैकेट का चिन्ह लगाकर यहाँ पर पावर टू लिख देना, दो बार है तो पावर टू कर देना, यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। पहला सवाल आपने काफी अच्छे तरीके से समझ लिया होगा और आपको आ भी गया होगा। चलिए दूसरा प्रश्न कराते हैं। दूसरा प्रश्न देखिए क्या है, x का power two plus x plus one by four है। तो आपको वन बाई फोर को क्या करना है, वन बाई फोर को वन का वन ही रहेगा, ऐसा जब प्रश्न आए तो वन का वन ही लिखना। और चार को क्या लिखोगे, दो से भाग दो, दो दूना चार हो जाएगा, एक बटे दो, यानी आपको एक बटे दो, यहाँ पर यक्स है तो एक बटे दो यक्स प्लस एक बटे दो यक्स इस तरह से लिखना है, बस इसी चीज की आवश्यकता है। तब आप यक्स का पावर टू को यक्स पावर टू लिखोगे, प्लस यक्स की जगह, जगह पर आप क्या one by two x plus one by two x लिखोगे, वन बाई टू यहाँ पर one by two x plus एक बटे चार है तो प्लस एक बटे चार लिख लेना। अब देखो करना क्या है, करना क्या है, x का power two plus one by two x में कॉमन खोजना है। अगर आप one by two x plus one by two x को ऐड करोगे तो एक यक्स और एक यक्स कितना हो जाएगा, टू यक्स हो जाएगा। अब हर आपका बराबर है तो दो लिखोगे, दो से दो कट जाएगा तो एक ही यक्स बचेगा ना। तो एक यक्स की जगह पर यक्स के सामने कोई भी संख्या नहीं है तो आप एक लिख लेना। एक यक्स की जगह पर हमने one by two x plus one by two x लिखा है। अब आपको चीजें समझ में आ रही होंगी। इसमें कॉमन यक्स हो जाएगा, यक्स से यक्स में भाग दो, एक यक्स कटेगा एक यक्स बचेगा, प्लस यक्स से यक्स कटेगा तो एक बटे कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। अब one by two x plus one by four में कॉमन क्या है, इसमें देखो वन बाई टू कॉमन मिलेगा, वन से वन कट जाएगा, दो से चार कट जाएगा तो वन बाई टू कॉमन हो जाएगा, वन बाई टू से वन बाई टू कटेगा तो यक्स बचेगा, वन बाई टू से वन बाई फोर में भाग दोगे तो एक एक कम एक हो जाएगा, अब दो से चार काटोगे दो दूना चार हो जाएगा। ये तरीका है। अब यहाँ पर देखो x plus one by two इसमें भी है इसमें भी है, यानी आपका कैलकुलेशन सही है। तो यह x plus one by two को हम क्या करेंगे, कॉमन ले लेंगे। तो हम x plus one by two को कॉमन ले ले रहे हैं तो ये पूरी तरह से कट जाएगा, इस ब्रैकेट में x बचेगा, ये भी पूरी तरह से कट जाएगा, प्लस वन बाई टू बचेगा। X plus one by two इसमें भी है, x plus one by two इसमें भी है, सेम चीज है, तो हम लिखेंगे x plus one by two का क्या कर देंगे, होल स्क्वायर कर देंगे। ये आपका इस प्रश्न का क्या होगा, उत्तर होगा। बस एक बार आप इस तथ्य को कैसे चेंज किया जाता है अगर आप समझ जाओगे तो आप प्रश्नों को आराम से हल कर लोगे। अभी इस प्रश्न को और मैं कठिन कठिन इस पे आधारित सवाल खोजूंगा, अगर आपके किताब में होगा तो अच्छी बात होगी, तब और डिटेल में थोड़ा समझाया जाएगा। मस्त। अब यहाँ पर यानी इसके सामने भी अगर कोई भी संख्या रहेगा तब ना मजा आएगा। अभी तो ये थोड़ा छोटा ही है, पर आप पहली बार सीख रहे हो तो थोड़ा आपको बड़ा प्रश्न लगेगा, कठिन प्रश्न लगेगा। लास्ट प्रश्न देखो, p का power two plus five p plus पच्चीस बटे चार है।
आपको करना क्या है, 25 है तो इसमें आपको 5 से भाग दे देना है, क्या 5 से। तो यहाँ पर देखो, यानी अगर मैं मोटा मोटा बताऊं तो ये किसका स्क्वायर बन रहा है, 25, तो 5 का स्क्वायर। अगर आप 5 का स्क्वायर करते हो तो कितना आ जाता है 25, तो जिसका स्क्वायर करते हो उसको आप पहले ऊपर लिख लो। उसी तरह से 4 है तो 2 का स्क्वायर करते हो तो कितना आ जाता है, 4 आता है, तो किसका स्क्वायर कर रहे हो, 2 का, तो यहाँ पर आप 2 लिख लो। उसी तरह से पिछले वाले भी प्रश्न में था 1 का स्क्वायर 1 ही होगा, 4 का यहाँ पर 2 आ गया था। इसमें देखो नाइन बटे चार था, अगर आप 3 का स्क्वायर करते हो तो 9 आता है और 2 का स्क्वायर करते हो तो कितना 4 आता है, तो तीन बटे दो। यही तीन बटे दो देखो यहाँ पर थ्री तीन बटे दो पी प्लस तीन बटे दो पी के रूप में लिखा हुआ है। अब अगर इसके सामने कोई संख्या रहेगा तो और मजा आएगा, उसका गुणा करा के किया जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा, बस आपके किताब में हो तब ना, वरना इतने कठिन प्रश्न कराने के क्या फायदा अगर आपकी किताब में है ही ना, पर मजा तो आएगा कम से कम से। अब यहाँ पर आप चीज़ों को सीख लिए हो, ये चीज़ कैसे होगा आशा करता हूँ आप नहीं भूलोगे। समझ में आ रही है कि चीज़ें कि नहीं। ऐसे 25 है तो किस संख्या का स्क्वायर करने 25 आ जाएगा, 5 का। इसी तरह से मान लो अगर 36 बटे यहाँ पर कितना होता, 36 बटे यहाँ पर मान लो 16 होता, तो यहाँ पर 36 का हम लोग 6 लिख लेते और 16 का हम लोग 4 लिख लेते, छः बटे चार, तो इसे हम लिखते छः बटे चार, अगर यहाँ पर पी है तो छः बटे चार पी प्लस छः बटे चार पी कर लेते। बातें समझ में आ रही है कि नहीं। लेकिन हमारा पाँच बटे दो आया है बहुत ही अच्छे तरीके से, तो हम p का पावर टू लिखेंगे, इसके बाद फाइव पी लिखा है तो फाइव पी की जगह पर हम लोग क्या लिखेंगे, पाँच बटे दो पी प्लस पाँच बटे दो पी लिखेंगे, प्लस यहाँ पर पच्चीस बटे कितना है, चार है। अब अगर इसे आप सॉल्व करोगे, देखो अब अगर इसे अगर आप सॉल्व करोगे five P by two plus five by P two P को सॉल्व करोगे तो फाइव पी ही आएगा। अब यहाँ पर देखो क्या हो जाएगा, कॉमन इन इस इन दोनों में कॉमन खोजना है, तो इसमें इसमें कॉमन क्या होगा जरा ध्यान देना, पी इसमें दो बार है, पी इसमें एक बार है, तो एक पी कॉमन ले लेंगे, यहाँ पर p plus five by two बचेगा, पी से पी कट जाएगा, प्लस का चिन्ह बनाओ, पाँच बटे दो इसमें कॉमन मिलेगा, पाँच से पच्चीस कट जाएगा, दो से चार कट जाएगा, तो पाँच बटे दो से पाँच बटे दो कटेगा, पी बचेगा, पाँच से पच्चीस को काटोगे पाँच बार में कटेगा, दो से चार काटोगे दो बार में कट जाएगा। अब यहाँ पर देखो हमारा क्या है, p plus five by two है, तो p plus five by two को हम क्या करेंगे, कॉमन ले लेंगे, ये पूरी तरह से कटेगा, इस ब्रैकेट में p बचेगा, ये भी पूरी तरह से कटेगा, इस ब्रैकेट में पाँच बटे दो बचेगा। अब देखो p plus five by two इसमें भी है, p plus five by two इसमें भी है, तो p plus five by two का क्या कर देंगे, होल स्क्वायर कर देंगे, ये आपका क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा। तो आशा करता हूं इस टाइप के गुणनखंड अगर आपसे पूछे जाएंगे तो आप बहुत ही बेहतरीन तरीके से सॉल्व कर लोगे, क्योंकि इसको बदलने का तो तरीका भी मैंने काफ़ी अच्छे तरीके से बता दिया, सभी को आ जाएगा। कोई भी ऐसा प्रश्न आपके किताब में अगर इस तरह से मिलेगा आप कर लोगे। अब इन्हीं प्रश्नों को रफ कॉपी पर नोट करिए और फटाफट से लगाइए। तो मिला जाए नेक्स्ट क्लास में किसी और तथ्य के साथ। इतने देर तक बने रहने के लिए आप सभी का।